इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ सऊदी अरब का SABB Bank में किस तरीके से अकाउंट को ओपन करना है। प्ले स्टोर से SABB Bank का एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और आप यहाँ पर देख सकते हैं लेफ्ट साइड में ऑनलाइन ई अकाउंट ओपन लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो ऑनलाइन ई अकाउंट ओपनिंग पे हम क्लिक करते हैं और I agree पे क्लिक करेंगे, प्रोसेस कर देते हैं। जैसे ही आप प्रोसेस करते हैं तो आपके पास इस तरीके का एक ऑप्शन आ जाता है। अब यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर, इकामा नंबर और अफसर आईडी सब रेडी रखना पड़ेगा। यहाँ पे आपको चार जो दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर देते हैं तो आपको यहाँ पे इकामा नंबर डालना पड़ता है। चलिए हम अपना इकामा का नंबर डाल देते हैं। जैसे आप इकामा नंबर डाल देते हैं तो आपके पास फिर से मोबाइल नंबर मांगा जाता है। जैसे कि आपका मोबाइल का नंबर जीरो फाइव फोर छोड़ के तीन नंबर छोड़ के लास्ट का नंबर नीचे में डालना पड़ता है। इसके बाद ब्लू टिक पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। इकामा नंबर, मोबाइल नंबर मैं डाल दिया हूँ और यहाँ पे अब हमें अफसर आईडी का पासवर्ड और इकामा नंबर डालना पड़ेगा। तो मैं ऊपर में अफसर आईडी का इकामा नंबर डाल देता हूँ और नीचे में अफसर आईडी का पासवर्ड डाल देता हूँ। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ छिहत्तर सेकेंड का टाइम बचा हुआ है। अफसर आईडी की तरफ से ओटीपी कोड आएगा। तो ये देखिए अफसर आईडी का ओटीपी कोड आ चुका है और मैं ओटीपी कोड डाल दिया हूँ। अब ये आगे की तरफ बढ़ रहा है। अब यहाँ पे SABB Bank में online account open करने के लिए personal information, address, employ, professional ये सब आपको रेडी रखना पड़ता है। तो जैसे कि आपकी प्रोफेशनल इन्फॉर्मेशन में आपका नाम क्या है, एड्रेस, पता, ये सब आपको ऑटोमेटिकली इकामा में जो लिखा हुआ है वो आ चुका है, लेकिन थोड़ा-थोड़ा कुछ चीज़ आपको डालना पड़ता है। SABB Bank का वीज़ा कार्ड आपको कहाँ पे मिलेगा ये भी मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। अरबी में, इंग्लिश में मेरा नाम, मेरा इकामा नंबर, हर एक चीज़ ऑटोमेटिक आ चुका है। इकामा कब आपका एक्सपायर हो रहा है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, ये सारा जानकारी, आप कहाँ के हैं, ये सब इसमें आ चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब जैसे कि यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा मैरिड स्टेटस, जैसे कि सिटी ऑफ बर्थ, आप कहाँ पे पैदा हुए हैं, जैसे कि इंडिया के हैं तो हम यहाँ पे इंडिया लिख दिए हैं। आपका शादी हुआ है या नहीं हुआ है, जैसे कि मेरा हो गया है तो मैरिड लिखेंगे, नहीं हुआ है तो सिंगल पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप कितने पढ़े लिखे हैं, जैसे कि स्कूल तक गए हैं या फिर पढ़े लिखे नहीं हैं तो उधर पे क्लिक करेंगे। अगर आप थोड़ा बहुत पढ़े लिखे हैं तो सेकेंडरी या फिर सेकेंडरी पे भी क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद लिखा गया है do you hold other nationality, क्या आपके पास और भी कोई देश का आईडी कार्ड है, अगर है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। हर एक चीज़ पे नो नो रहने देते हैं, बस यहाँ पे यस करना है। I was receive, commercial SMS, मैसेज, तो उस पर आपको येस कर देना है ताकि आपका बैंक से कोई भी पैसा कटेगा तो आपको एसएमएस के द्वारा बताया जाएगा। तो हम उसको येस रहने देते हैं। इसके बाद कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आपको यहाँ पे देख सकते हैं ईमेल आईडी एक डालना पड़ेगा और नीचे में और ऊपर में सेम ईमेल आईडी आपको डालना पड़ता है। तो चलिए मैं आपको सेम ईमेल आईडी डाल देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट नेम, एडिशनल कॉन्टैक्ट। अब यहाँ पे आपका कोई दोस्त, फ्रेंड, कोई भाई सऊदी अरब में है, उनका नाम यहाँ पे डाल सकते हैं और नीचे में सेकंड में उसका नाम डाल सकते हैं। अगर आपका कोई नहीं है तो अपना भी नाम डाल दीजिएगा और अपना ही मोबाइल नंबर यहाँ पे भी आप डाल दीजिएगा, क्योंकि हमें अकाउंट ओपन करने से एटीएम लेने से ही मतलब है। यहाँ पे फ्रेंड लिख सकते हैं आप, अपना ही अकाउंट मोबाइल नंबर, अपना ही नाम डाल के यहाँ पे फ्रेंड भी लिख सकते हैं। यहाँ पे लिखा है do you relation with other Saudi bank, क्या आपका अकाउंट और भी कोई सऊदी बैंक में है? अगर आपका है तो यहाँ पे बैंक का नाम लिखेंगे। अगर जैसे कि मेरा लाजी बैंक में अकाउंट है तो लाजी बैंक लिखेंगे, और भी कोई बैंक में है तो एड वाले पे क्लिक करके और, और भी कोई बैंक का नाम यहाँ पे शो हो रहा है सिलेक्ट करके रख सकते हैं। अगर आप एक ही बैंक का रखना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद हम नेक्स्ट वाले बटन पे हम क्लिक कर देते हैं। जैसे हम नेक्स्ट करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं नेशनल एड्रेस मांगा जा रहा है। अब जैसे कि मैं नेशनल एड्रेस पहले बना चुका हूँ तो ज़्यादा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक यहाँ पे आ चुका है अरबी में और इंग्लिश में। आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे में जैसे कि सिटी का नाम, हम कहाँ पे रहते हैं, घर number, house number, building number, पूरा जानकारी इसमें आ चुका है। इसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा गया है क्या आ, जो ऊपर में एड्रेस है क्या नीचे भी सेम एड्रेस है, मैं यस कर दिया हूँ। अब जैसे कि आप कंट्री नॉन सऊदी, जैसे कि आप जो देश के हैं उस देश का, जैसे कि आप इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश कोई सा भी कंट्री का है, जैसे कि हम इंडिया के तो इंडिया हम लिखेंगे यहाँ पे। और इसके बाद सिटी देखिए, वहाँ पे सिटी का नाम लिखेंगे, इंडिया में आप कहाँ के हैं। इसके बाद पोस्टल कोड लिखेंगे, पिन कोड। इसके बाद घर का नंबर और मोबाइल नंबर इंडिया का हम लिख देंगे। इसके बाद नेक्स्ट करेंगे, यहाँ पे देखिए एम्प्लॉय डिटेल्स, आप जो कंपनी या कफील के पास काम करते हैं क्या सरकारी है प्राइवेट है, तो हम प्राइवेट है तो प्राइवेट लिख देते हैं। और यहाँ ऑक्यूपेशन, आप जो है कंपनी या कफील आपका क्या काम करता है वो आपको लिखना पड़ेगा। तो जैसे कि मुझे पता नहीं है तो मैं अपना ही इंफॉर्मेशन यहाँ पे डाल दूँगा, या फिर हाँ, लेबर एम्प्लॉय डिटेल्स मांगा जा रहा है तो जैसे कि मैं अपना ही, जैसे कि मैं ड्राइविंग करता हूँ वही लिख दूँगा, क्योंकि मुझे वो सब पता नहीं कि कफील कौन सा कंपनी का है, मैं काम करता है, कफील का नाम क्या है। तो यहाँ पे एम्प्लॉय नेम पूछा जा रहा है कि आपका कंपनी या कफील का क्या नाम है। तो ये देखिए मैं अपना कफील का नाम डाल रहा हूँ, लेकिन ये कंपनी का नाम आ रहा है।
तो मैं इसमें से कोई भी सिलेक्ट कर दूंगा क्योंकि मुझे पता नहीं है तो ये क्या करेंगे। तो मैं इस तरीके से अब्दुल रहमान सैद अल रशीद इसमें लिख दिया हूँ। और ऑक्यूपेशन ज्वाइनिंग डेट यहाँ पे नीचे में देखिए लिखा गया है कि आप जो है इसके पास कब से काम कर रहे हैं, और देखिए कंपनी कब से जो है चालू हुआ है, ठीक है। तो जैसे कि आप ये कंपनी में कब से ज्वाइन किए हैं वो ज्वाइनिंग डेट बता रहा है। तो हम जैसे कि जब जब यहाँ पे आए हैं सऊदी अरब में उस डेट हम लिख दिए हैं। और यहाँ पे लिखा गया है कि आपको सैलरी अकाउंट ओपन करना है या फिर रिवॉर्ड, किस तरीके से आपका पैसा आता है। तो जैसे कि मुझे सैलरी अकाउंट ओपन करना है, सैलरी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखा गया है मंथली इनकम आपका कितना आता है। तो जैसे कि मेरा मंथली इनकम चौदह सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार रुपया आता है। तो यहाँ पे आपको मिनिमम पाँच हज़ार भी लिख सकते हैं जितना आप कमाते हैं महीने का। जैसे कि आप तीन हज़ार कमाते हैं, पच्चीस सौ कमाते हैं तो पच्चीस सौ डाल सकते हैं, तीन हज़ार कमाते हैं तीन हज़ार डाल सकते हैं, तो पाँच हज़ार भी लिख सकते हैं। जैसे कि आप महीने में दो हज़ार डालेंगे, दो हज़ार निकालेंगे, कौन इतना कमाता है, अगर आप कमाते हैं तो लिख सकते हैं। यहाँ लिखा है do you have other source of income, आप और कोई तरीके से कमाते हैं, अगर कमाते हैं तो यस करेंगे, अगर नहीं कमाते हैं तो नो ही रहने देंगे, उतना ही हम कमाते हैं, उतना कमाते भी नहीं हैं तो पच्चीस सौ रहने देंगे। इसके बाद लिखा है please select your professional branch, आप सऊदी अरब में कौन सा ब्रांच आपके आजू बाजू में है जो कि आप वहां से जाके एटीएम ले सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे लिखा है Riyadh source branch, Takhasusi branch, Suswed branch, Nakheel branch, ठीक है, अल रवाबी ब्रांच, अल रवदा ब्रांच, खुरेश रोड। तो हम यहाँ पे अल रवदा ब्रांच खालिद बिन अल वालिद पे क्लिक कर दें क्योंकि मेरे ये आजू बाजू में ये ब्रांच है। अब यहाँ पे लिखा है भैया सेल्फ सर्विस किसको, चौबीस घंटा ये सेल्फ सर्विस ओपन रहता है, वहाँ से हम जाके SABB Bank का ATM card हम ले सकते हैं। अगर आप ब्रांच में जाके लेना चाहते हैं तो सेकेंड वाले पे क्लिक करना होगा। अगर आप कोरियर के द्वारा मंगाना चाहते हैं तो सात दिन में आपके एड्रेस पे कोरियर द्वारा ये ATM card आ जाएगा। तो हम सेल्फ सर्विस में जाके लेना चाहते हैं एटीएम तो हम ऊपर वाले पे ही क्लिक रहने देंगे। और नीचे में हमें SABB Bank का इंटरनेट बैंकिंग ओपन करने के लिए छः डिजिट का पिन कोड बनाना पड़ेगा। तो देख सकते हैं ऊपर में सेल्फ सर्विस वाला ऑप्शन पे मैं रहने दिया हूँ। चौबीस घंटा में कभी भी हम जाके सेल्फ सर्विस के में जाके वो इकामा नंबर डालेंगे, फिंगर लेगा और मेरा एटीएम वहीं से निकल जाएगा। कोरियर द्वारा मंगाएंगे सात दिन लगेगा। अगर आप ब्रांच में जाके लेना चाहते हैं तुरंत आपको मिल जाएगा। तो देखिए यूज़र आईडी ऊपर में मैं अपना बना लिया हूँ, यहाँ पे मैं अपना पासवर्ड डाल दिया हूँ।
और कंफर्म पासवर्ड ये देखिए बताया जा रहा है कि इस तरीके का आप पासवर्ड बना के डाल सकते हैं। यहाँ पे लिखा do you want to paper saving account, no मुझे नहीं करना है तो नेक्स्ट पे रहने देंगे, नो पे रहने देंगे और नेक्स्ट करेंगे। देखिए हमने जैसे ही नेक्स्ट कर दिए हैं तो यहाँ पे एक और ऑप्शन है मंथली फाइनेंस, ये सब पूछा जा रहा है। एवरेज अमाउंट मतलब कि यहाँ पे बाजार including cash cheque and income transfer, आप महीने में जो है कितना ट्रांसफ़र करेंगे SABB Bank से। तो जैसे कि 2000 हम यहाँ पे लिख देते हैं और यहाँ पे बताया जा रहा है कि चेक द्वारा या फिर एटीएम से आप महीने का कितना निकाल लेंगे। तो जैसे कि 2000 हम ट्रांसफ़र करेंगे, 2500 मुझे निकाल सकते हैं। इस तरीके से चाहे आप 2000 से ऊपर ही आप यहाँ पे डाल दीजिएगा, तभी आपका अकाउंट जो है ऑनलाइन खुलने के चांस होता है। तो ऐसे तो अकाउंट ओपन हो ही जाता है। देखिए मैं ऊपर में 2000 डाला हूँ और नीचे में जो है यहाँ पे डाल रहा हूँ। विड्रॉ शेड्यूल नोट यहाँ पे नहीं हो रहा, तो मैं यहाँ पे डालूँगा लगभग 2000 ऊपर में डाला हूँ। तो यहाँ पे यहाँ पे लिखे है are you tax resident of other country, क्या आप टैक्स भी भरते हैं दूसरे देश में? तो अगर आप भरते हैं तो यस करेंगे, नहीं भरते हैं तो नो करेंगे। यहाँ पे देखिए एक ओटीपी कोड आएगा आपके मोबाइल पे बैंक के तरफ से, SABB Bank के तरफ से। तो मेरे पास ओटीपी कोड आ चुका है, देख सकते हैं चौवन डबल थ्री जीरो फोर। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ चौवन डबल थ्री जीरो फोर। इसके बाद वेरीफाई पे हम क्लिक करते हैं। देखिए जैसे हम वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके का एक ऑप्शन आ जाता है। अब यहाँ पे लिखा है डियर कस्टमर वी आर, मतलब कि यहाँ पे बता रहा है आपका अकाउंट खुल चुका है, मेरा कार्ड नंबर, मेरा अकाउंट नंबर मिल चुका है। अब इसका हम स्क्रीनशॉट मार के रख लिए हैं ताकि हम जब भी जो है आ, कोई आ, काम करें तो हमें ये अकाउंट नंबर याद रहे। आप इस तरीके से स्क्रीनशॉट मार के ये कार्ड का रख लीजिएगा और आपको ब्रांच में SABB Bank का एटीएम ब्रांच में जाना पड़ेगा, वहाँ से आप एटीएम ले सकते हैं, सेल्फ मशीन से निकल जाएगा। अब यहाँ पे लिखा है your virtual debit card has been issue successful, you can add the card your apply. यहाँ पे कह रहा है कि आपका जो है ATM card अप्लाई हो चुका है। अब यहाँ पे देखिए customer direct ID, customer ID भी मिल चुका है। फ़ोन बैंकिंग का कॉन्टैक्ट नंबर भी आप फ़ोन बैंकिंग से बात कर सकते हैं। अगर आप सऊदी अरब के बाहर में हैं तो ये नंबर से बात कर सकते हैं। कुछ अगर कभी आपका कुछ हो गया तो यूज़र आईडी मेरा देख सकते हैं मुकेश, और ये मेरा यूज़र आईडी है। अब हम लॉगिन करते हैं नेट बैंकिंग। तो मैं यहाँ पे बैक आ जाता हूँ। बैक आने देखिए यहाँ पे लिखा है thank you for signing use for SABBA net. अब यहाँ पे अभी जो मैं यूज़र आईडी एक बनाया था SABB Bank का, वो मैं यहाँ पे डालूँगा। लॉगिन आपको कि SABB Bank का जो अभी यूज़र आईडी या पासवर्ड बनाए थे क्या लॉगिन हो रहा है। ये देखिए लॉगिन जो है हो चुका है। अब यहाँ पे अभी जो मैं पासवर्ड एक बनाया था वो मैं पासवर्ड यहाँ पे डालता हूँ। तो ये देखिए पासवर्ड जो है मैं डाल दिया हूँ और कंटिन्यू करता हूँ। जैसे मैं कंटिन्यू करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं SABB Bank की तरफ से फिर से जो है प्रोसेसिंग हो रहा है। थोड़ी देर वेट करिए। अब यहाँ पे देखिए एक जो है यहाँ पे मांगा जा रहा है एक ओटीपी कोड अभी जो SABB Bank की तरफ से आया है, तो मैं ओटीपी कोड जो है डाल देता हूँ। यहाँ पे है थ्री सिक्स थ्री एट, वो कोड मैं ऊपर में जो है डाल देता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड डालूँगा, SABB Bank का इंटरनेट बैंकिंग मेरा जो है चालू हो जाएगा। देखिए मैं मैं जो है लॉगिन हो चुका हूँ। अगर dear customer this is a new browser we not using new browser something. अब देखिए लॉगिन हो गया है मेरा। सब confirm request the I V R please follow the. यहाँ पे देखिए मैं रिसीव द नंबर और मेरे पास एक कॉल आने वाला है। इसके बाद ये नंबर मुझे बताना पड़ेगा, प्रेस एक एक दबाना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है दोनों press one confirm the request, request आएगा, कॉल आएगा तो उसके बाद हमें एक दबाना पड़ेगा। एक दबाने के बाद जो है हमारा अकाउंट जो इंटरनेट बैंकिंग होगा वो शुरू हो जाएगा। अब हमें ATM card के लिए मैं आपको बता ही दिया हूँ कि ए देखिए मेरे पास जो है कॉल का नोटिफिकेशन सर्विस आ चुका है, ठीक है। तो मैं आपको एक बात यहाँ पे बता देता हूँ कि आपको मैं बता ही दिया हूँ कि SABB Bank अगर आपको ATM card चाहिए तो सात दिन में एड्रेस पे आएगा। अगर आपको ब्रांच में जाके लेना है तो अभी आप ओपन ओपन करेंगे और कल जाके ले सकते हैं। आप जो है चौबीस घंटे के अंदर कभी भी SABB Bank का एटीएम जो है ले सकते हैं। अब मैं आपको यहाँ से लॉगिन करके दिखा देता हूँ। जो लॉगिन आईडी या पासवर्ड बनाया था वो लॉगिन करता हूँ। यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन पे क्लिक करेंगे, प्रोसेस करेंगे। अब यहाँ पे मेरे पास ATM card नहीं है, अगर ATM card आएगा तो मैं आपको लॉगिन करके बता दूंगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक।